और क्या हाल है? तो यार तुम्हारा हाल चाहे जैसा भी हो, लेकिन क्रिकेट का हाल तो बड़ा बेहाल चल रहा है। हर तरफ एक ही बात है, mankad mankad mankad. मुझे तो समझ में नहीं आता कि मैच कहीं का भी होता है, रन आउट कहीं का भी हो, लेकिन नाम आर अश्विन का आ ही जाता है।
पता नहीं ऐसे डेंजरस सिचुएशन में मैं ऑटोमेटिकली आगे कैसे आ जाता हूँ।
कभी कभी तो लगता है कि mankad run out का ट्रेडमार्क ही आर अश्विन ने ले लिया है। कोई भी runout हो, लोग कंपेयर करना आर अश्विन को शुरू कर देते हैं। वैसे मेरे ख्याल से तुम mankad run out समझ नहीं रहे हो। हाँ, ये एक runout है, लेकिन कुछ अलग टाइप का runout है। चलो मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो mankad run out वो कहलाता है जिसमें बॉलर अपना एक्शन प्रॉपर रखता है, बॉलिंग करने आता है, लेकिन अपना लोड अप करने से पहले वो बैट्समैन को runout कर देता है, वो भी सामने वाले बैट्समैन को नहीं, नॉन स्ट्राइकर बैट्समैन को। अगर तुम्हें फिर भी समझ में नहीं आया तो याद करो आईपीएल में एक बार आर अश्विन ने जॉस बटलर को runout कर दिया था। तब से आर अश्विन के लोग पीछे ही पड़ गए कि भाई साहब तुम ऐसा कैसे कर सकते हो। और बेचारे आर अश्विन आज तक लोगों को जस्टिफिकेशन दे रहे हैं कि भाई साहब मैंने गलत नहीं किया है, वो एक रूल है। फिर भी लोग ये बात को समझते नहीं है और आज भी लोग इसे गेम ऑफ स्पिरिट और प्लेयर के कैरेक्टर पे जज करने लग जाते हैं। अब करे तो करे क्या, हम किसी की सोच तो बदल नहीं सकते, लेकिन हाँ हमने जो हुआ है हम उसके बारे में जान जरूर सकते हैं। तो आओ यार वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि आखिर हुआ क्या और ऐसी कौन सी वजह थी जिसने अश्विन को आठ पैरा का ट्वीट करने पे मजबूर कर दिया। तो यार ये बात है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच हुई ओडीआई सीरीज के दूसरे वनडे की, जहां लास्ट ओवर पर ग्यारह रन चाहिए थे और हमारे फजल फारूकी भाई ने शादाब खान को runout कर दिया। और यार वो माहौल ही ऐसा था कि एक तरफ लोग बहुत ज्यादा खुश हो गए और एक तरफ लोग बहुत ज्यादा दुखी हो गए। मतलब तुम खुद सोचो ना यार, एक टीम के आठ विकेट गिर चुके हैं, सामने सिर्फ एक प्लेयर खड़ा है, वो है शादाब खान, और वो बेचारा mankad run out हो जाता है। मतलब सोच रहे हो उसके लेवल का गुस्सा क्या होगा। और तो और यार शादाब का गुस्सा तो छोड़ दो, फैंस का गुस्सा छोड़ दो, इवन कमेंट्रेटर्स तक ये बात कह रहे हैं कि भाई ये गेम ऑफ स्पिरिट के बाहर की बात है। और यार इसी तरह बात बढ़ती गई बढ़ती गई और अब आर अश्विन भी इसमें इन्वॉल्व हो चुके हैं। ये सब होने के बाद बेचारे हिमांशु परीख ने एक ट्वीट लिखा। उन्होंने अपने ट्वीट पे ये लिखा कि इस mankad run out का सपोर्ट वही टीम कर रही है जिसने इसे सफर नहीं किया हो, या फिर वही प्लेयर्स mankad run out का सपोर्ट कर रहे हैं जो mankad run out करने की कोशिश की हो। मतलब सीधा सीधा आर अश्विन को टारगेट कर दिया। वो आगे लिखते हैं कि अपन ने कभी भी Mankad run out world cup में या किसी भी आईसीसी इवेंट के सेमीफाइनल या फाइनल में नहीं देखा है, क्योंकि यार कोई भी टीम अगर वहां तक आई है तो उसका प्लेयर जानता है कि यहां तक पहुंचना कितना मुश्किल है, वो इसका सेक्रीफाइस जानता है, वो गेम ऑफ स्पिरिट जानता है, वो जानता है कि हार और जीत दोनों ही बराबर होती है। और भी ऐसी बहुत सारी बातें की जिसके कारण अश्विन ट्रिगर हो गए और उन्होंने आठ पैराग्राफ का ट्वीट कर दिया उनको रिप्लाई देते हुए। अश्विन ट्वीट करते हुए लिखते हैं कि मान लो इसी तरह से कोई बड़ा batsman like Virat Kohli, Rohit Sharma, Kane Williamson या स्टीव स्मिथ या जो रूट ही runout हो जाते हैं नॉन स्ट्राइकर एंड पे, वर्ल्ड कप जैसे बड़े मैच में, तब क्या होगा? तब तो पूरा ब्लेम बॉलर पे आ जाएगी कि ये कैसी गेम ऑफ स्पिरिट है, उनके प्लेयरों के फैंस, उनकी टीम, उनके कमेंटेटर्स, क्रिकेट एक्सपर्ट इसमें डिबेट करने लग जाएंगे कि आखिर एक बॉलर ऐसा कैसे कर सकता है, ये तो गेम ऑफ स्पिरिट के खिलाफ है। और अश्विन इसका सॉल्यूशन बताते हैं कि एक बैट्समैन अगर इस सब चीजों से बचना चाहता है तो उसको क्रीज में रहते हुए ये ध्यान देना चाहिए कि बॉलर कब अपना लोड कंप्लीट कर रहा है, तभी उसको अपना क्रीज छोड़ना चाहिए। इसका एक ही सॉल्यूशन है, अदरवाइज वो बैट्समैन रन आउट हो जाएगा और उसे खुशी खुशी इसे एक्सेप्ट करना चाहिए कि उसकी गलती थी। तो यार वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और अपना तुम पॉइंट ऑफ व्यू जरूर रखना कि तुम्हें mankad run out कैसा लगता है। और यार जाते जाते वीडियो को लाइक करना और ऐसी क्रिकेट वाली वीडियो देखने के लिए इस चैनल को फॉलो कर लो। मिलते हैं अगली वीडियो में।
Yeah.